studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपको पता है कि पिछले साल 2023 में पहली बार भारत ने एक लाख करोड़ का आंकड़ा छुआ है डिफेंस प्रोडक्शन में। ऑल टाइम हाई प्रोडक्शन आपको देखने को मिलेगा और इसकी वजह से जो एक्सपोर्ट है डिफेंस का वो भी रिकॉर्ड स्तर पर देखने को मिला है। तो इस वीडियो के अंदर हम आंकड़े को तो देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन इसके साथ-साथ हम समझने की कोशिश करेंगे कि how India transition from defence importer to exporter. देखो, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि हम इंपोर्ट नहीं कराते हैं, अभी भी बहुत बड़ी संख्या इंपोर्ट कराते हैं, लेकिन जिस दिशा में हम जा रहे हैं वो एक बहुत अच्छी बात है। तो ये जो ट्रांजिशन हुआ है उसको थोड़ा सा समझेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, हमारा फाउंडेशन बैच है that is prelims to interview, मतलब प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की तैयारी आपको एक सिंगल बैच के माध्यम से मिल जाएगी। इसके अंदर आपको पर्सनल मेंटर, यहां पर test series, daily answer writing, live classes सभी कुछ मिलता है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और अगर आप प्रीलिम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये हमारा बैच 5 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, तो इसके लिए एसआईपी ले सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए, जिस तरह से सरकार ने भारत में भारत को एज अ नेट इंपोर्टर ना देखकर नेट एक्सपोर्टर के तौर पर समझना शुरू किया है डिफेंस के सेक्टर में, इसकी वजह से आपको एक क्वांटम जंप देखने को मिलेगा। और स्पेशली जो मैं आपको बता रहा था कि 2023 में ये एक लैंडमार्क ईयर बताया जा रहा है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस जो है उन्होंने बताया है कि they have witnessed exports reaching an all time high. अगर हम इसको 2022 से कंपेयर करें तो 2023 में 3000 करोड़ के ज्यादा डिफेंस एक्सपोर्ट देखने को मिले हैं और पहली बार 1 लाख करोड़ का defence production भारत के अंदर देखने को मिला है। मतलब 2021-22 में अगर आप देखोगे तो 95,000 करोड़ इतना प्रोडक्शन हुआ था, लेकिन 2022-23 में ये जो प्रोडक्शन का आंकड़ा है वो 1 लाख करोड़ को भी क्रॉस कर चुका है। अगर हम एग्जैक्टली एक्सपोर्ट के नंबर्स की बात करें तो आप देख सकते हो 2022-23 में 16,000 करोड़ का हमने एक्सपोर्ट किया था एक्सपोर्ट के मामले में डिफेंस में। लेकिन अगर आप इसके पहले देखोगे 2021-22 में तो करीब 13,000 करोड़ का एक्सपोर्ट किया गया था। और अगर हम इसको कंपेयर करें 2016-17 से, मतलब लगभग 6 साल पहले, तो 6 साल पहले और 2022-23 में लगभग 10 गुना का डिफरेंस है। 10 टाइम्स ज्यादा एक्सपोर्ट किया गया है, जो कि 10 साल पहले शायद बहुत कम हम एक्सपोर्ट करते थे डिफेंस सेक्टर में। साथ ही साथ यहां पर यह बताया जा रहा है कि किस तरीके से दुनिया भर में जो ग्लोबल डिमांड है एलसीए तेजस की लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट हो गया, और इसके अलावा यहां पर एयरक्राफ्ट कैरियर हो गए, कई सारी जो चीजें हैं, चाहे वो कॉम्बैट हेलीकॉप्टर ही क्यों ना हो, उसकी डिमांड दुनिया भर में बढ़ती जा रही है। एंड राइट नाउ मैं आपको बता दूं, भारत लगभग 85 कंट्रीज को जो डिफेंस एक्सपोर्ट है वो इस समय कर रहा है। इंडियन इंडस्ट्रीज ने यहां पर कैपेबिलिटी दिखाई है, चाहे डिजाइन का हो, डेवलपमेंट का हो, कि हम भी बना सकते हैं भारत के अंदर। और मैं आपको बता दूं, अभी प्रेजेंट में भारत के अंदर 100 से ज्यादा ऐसे फर्म्स हैं जो कि डिफेंस प्रोडक्शन में लगे हुए हैं। और स्पेशली जो मेजर प्लेटफॉर्म की बात करें, जैसे डॉर्नियर 228 एयरक्राफ्ट हो गया, 155 mm जो आर्टिलरी गन हो गए, ब्रह्मोस मिसाइल हो गए, Akash missile system, radar, simulators, mine protected जो व्हीकल्स होती हैं, आर्मर्ड व्हीकल्स हो गया, पिनाका अगेन बहुत ही इंपॉर्टेंट, रॉकेट लॉन्चर्स हो गए, अम्यूनिशंस हो गया, बहुत सारी इस तरह की चीजें हैं जो आज के डेट में भारत एक्सपोर्ट कर रहा है, जो कि हम पहले शायद 10 साल पहले सोच भी नहीं पाते थे। लेकिन अब क्वेश्चन यह है कि भारत ने कैसे इस चीज को अचीव किया। देखो शॉर्ट में यहां पर यह बताया जा रहा है कि जो आत्मनिर्भरता है डिफेंस और आर्म्ड फोर्सेज के अंदर, इसमें बेसिकली एक जो नया थ्रस्ट दिया गया है सरकार के द्वारा, और जैसे कि फॉर एग्जांपल इंफ्रास्ट्रक्चर, जो बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मजबूत करने के लिए भारत सरकार ने कहा कि हम अपने ही देश के कंपनीज के ऊपर रिलाई करेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, नारी शक्ति का भी काफी अच्छे से इस्तेमाल किया गया है, एक्स सर्विसमैन वेलफेयर, इस तरह की कई ऐसी चीजें हैं ओवरऑल जिसकी वजह से ये चेंज देखने को मिलेगा। अगर हम रिफॉर्म्स की बात करें जिसकी वजह से ये ट्रांजिशन हुआ है from net importer to net exporter, तो यहां पर कई पॉलिसी रिफॉर्म्स भी देखने को मिले हैं। ताकि सबसे पहली बात होती है कि अगर आपको डिफेंस का प्रोडक्शन करना है, कोई कारखाना खोलना है, इंडस्ट्री खोलना है, तो उसके लिए ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो। तो यहां पर क्या है कि ease of doing business in MSME sector, startups, ताकि इन सबको सहूलियत मिल सके और यहां पर इंटीग्रेशन हो सके सप्लाई चेन का। मान लो अब जैसे कि मान लो कोई बड़ा सा एयरक्राफ्ट बनाना है भारत के अंदर, तो इतना आसानी होता कि एक ही कंपनी सारा का सारा एयरक्राफ्ट का पुर्जा और सब कुछ बना लेगी। इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे कंपनीज भी शामिल होती हैं। तो यहां पर सरकार ने वो उसको इंटीग्रेट करने की कोशिश की है कि अगर कोई एक बड़ा सा कोई टैंक बनाना हो, कुछ भी करना हो, तो उसके लिए वो सारे कंपनीज अवेलेबल रहें, चाहे नट बोल्ट से लेकर कितने भी, कितने भी बड़ा व्हील से लेकर कोई भी चीज हो गया, तो वो भारत के अंदर बन सके। यही इंपॉर्टेंट होता है। And because of these policies, industries including MSME and startups वो डिफेंस डिजाइन में, डेवलपमेंट में और मैन्युफैक्चरिंग में काफी तेजी से आगे बढ़ रही हैं। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, एक आंकड़ा बताता हूं, ऑलमोस्ट 200% का इंक्रीज देखने को मिलेगा in number of defence licences. मतलब भारत सरकार ने इंडस्ट्रीज को जो लाइसेंसेस दिया है पिछले 7-8 वर्षों में, वो उसमें 200% का जंप आया है कि ज्यादा से ज्यादा कंपनीज भारत में खुलें और डिफेंस का प्रोडक्शन करें। In fact record 75% defence capital procurement budget भी एलोकेट किया गया था 2023-24 में, जो कि 2022-23 से 68% ज्यादा है। और मैं आपको बता दूं, अभी रिसेंटली जो बजट आया है 2024-25 के लिए, इंटरिम बजट जो था, उसके अंदर आप देख सकते हो यहां पर अगेन चाहे किसी भी मिनिस्ट्री को आप देखिए, सबसे ज्यादा जो एलोकेशन होता है वो डिफेंस मिनिस्ट्री को होता है। और देखिए मैं आपको बताता हूं, 2023-24 के बजट में, मतलब जो पिछला साल वाला बजट था, उसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने 5.9 लाख करोड़ का एलोकेशन किया था और इस बार ये एलोकेशन बढ़ाकर 6.2 लाख करोड़ कर दिया गया है डिफेंस मिनिस्ट्री के लिए। तो ये जो जंप आ रहा है साल दर साल, उसकी वजह से भी एक नया थ्रस्ट देखने को मिलेगा। फिर इसके साथ साथ यहां पर आप देख सकते हो जो गवर्नमेंट है वो लगातार काम कर रही है डिफेंस इंडस्ट्रीज के साथ, उससे रिलेटेड एसोसिएशंस के साथ, ताकि उनसे पूछ सके कि क्या आपको चैलेंज महसूस करना पड़ रहा है, अगर कोई इंडस्ट्री है उसको क्या मुसीबत आ रही है प्रोडक्शन करने में। तो वो सारी चीजों को की वजह से यहां पर बोला जा रहा है कि हमारा जो प्रोडक्शन है वो बढ़ा है। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल बताता हूं, मतलब ये तो मैंने आपको बोल दिया कि रिफॉर्म्स वगैरह सरकार ने लाया, तो उससे हुआ क्या। फॉर एग्जांपल हम हेलीकॉप्टर्स और जेट्स की बात करें तो आज के डेट में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, देखो इसको लेकर भी बहुत कंट्रोवर्सीज हुई थी। यहां पर कई पार्टीज हैं, ऑपोजिशन पार्टीज, वो इल्जाम लगा रही थी कि एचएएल जो है वो बंद हो जाएगा आगे आने वाले सालों में, जिस तरह से सरकार इसके साथ कर रही है। लेकिन मैं आपको बता दूं आज के डेट में हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के पास बहुत सारे ऑर्डर्स पेंडिंग हैं। तो एचएएल की जो हेलीकॉप्टर फैसिलिटी है उसको यहां पर नरेंद्र मोदी जी ने इनॉग्रेट किया था कर्नाटका के तुमकुरु में। और मैं बता दूं ये जो हेलीकॉप्टर फैसिलिटी है ये देश की सबसे लार्जेस्ट हेलीकॉप्टर फैसिलिटी है, जहां पर लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स प्रोड्यूस किया जाएगा। और स्टार्टिंग में हर साल 30 हेलीकॉप्टर प्रोड्यूस होंगे, फिर फर्दर इसको बढ़ाकर 60 हेलीकॉप्टर्स किया जाएगा और फाइनली इसको 90 हेलीकॉप्टर्स हर साल यहां पर प्रोड्यूस करने का पूरा जो भी जिम्मेदारी है, जो फैक्ट्री में कर किया जा सकता है वो किया जाएगा। फिर इसके अलावा आप देख सकते हो एचएएल को already first twin seater light combat aircraft Tejas, इसका भी ऑर्डर मिल चुका है इंडियन एयरफोर्स की तरफ से। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस आपको पता ही होगा कि पिछले साल पीएम मोदी ने उसको, उसमें वो बैठे भी थे, उसमें इससे रिलेटेड कई सारी पिक्चर्स भी सामने आई थी। और अभी तक इंडियन एयरफोर्स ने जो तेजस है उसका 83 तेजस का ऑर्डर ऑलरेडी एचएएल को दे दिया है। तो इसको बनने में टाइम लगेगा, लेकिन यहां पर हम धीरे धीरे जो टेक्नोलॉजी है हमारे पास वो आती जा रही है। फिर अगर हम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट की बात करें तो देखो इसमें भी एक बहुत ही लैंडमार्क काम हुआ है। पिछले साल अगर आपको याद हो तो पहला C two ninety five transport aircraft, transport aircraft ये आप देख सकते हो सी टू नाइंटी फाइव, ये बेसिकली हम खरीदते हैं एयरबस से, ठीक है। तो ये एयरबस के द्वारा बनाया जाता है। तो ये पहला हमने इंडक्ट तो कर लिया है C two ninety five M W transport aircraft, लेकिन मैं आपको बता दूं आगे आने वाले समय में ये जो एयरक्राफ्ट है उसको भारत में ही बनाया जाएगा और मोस्ट प्रॉब्ली 2026 तक जो भी फैसिलिटी है वो बनकर तैयार हो जाएगी। और मैं बता दूं इसको लेकर ऑलरेडी गुजरात के अंदर काम चल रहा है मेड इन इंडिया एयरक्राफ्ट को देखते हुए, ताकि हम इसको भारत में ही बनाएं। और ये पहला हमें भारत के पास आ गया। इस तरह के 15 और एयरक्राफ्ट ये डायरेक्टली हम मंगाएंगे बाहर से, और बाकी के फिर जो एयरक्राफ्ट हैं लगभग 40 के आसपास, मतलब 15 हम डायरेक्टली खरीद रहे हैं एयरबस से जो कि बाहर से आएगा, और फिर बाकी के जो 40 हैं उसको भारत में गुजरात के अंदर फैसिलिटी में मैन्युफैक्चर किया जाएगा। फिर इसके अलावा आपको याद होगा पिछले साल हाँ, हमारा जो विक्रांत है, INS Vikrant, first home made carrier, जो एयरक्राफ्ट कैरियर होता है, बड़े-बड़े शिप्स होते हैं जहां से फ्लाइट टेक ऑफ कर सकता है, लैंड कर सकता है, तो ये हमारे देश में बनाया हुआ पहला, ये भी पिछले साल इंडक्ट किया गया था। पिछले साल आप कह लीजिए मतलब 2022 में एक तरह से। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, इसमें 28 फाइटर जेट्स, हेलीकॉप्टर्स, ये सब आ सकते हैं। और इसका जो वेट अगर आप देखोगे तो लगभग 45,000 टन का है। तो इससे भी बड़े-बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर पाइपलाइन में है, आगे आने वाले फ्यूचर में ये भी भारत में आपको बनते हुए देखने को मिलेंगे। इसके अलावा यहां पर हम डिफेंस जब एक्सपोर्टर की बात करते हैं, नेट डिफेंस एक्सपोर्टर, तो उसमें एक सबसे बड़ा काम सरकार ने ये किया, इंडिजनाइजेशन लिस्ट निकालकर। मतलब सरकार की तरफ से कुछ लिस्ट जारी किया जा रहा था समय समय पर, स्पेशली कोविड के बाद से, और उसमें बोला गया कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं वो भारत अपने ही देश में बनाएगा, हम उसको हम इसको बाहर से नहीं मंगाएंगे। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, department of military affairs DMA, उन्होंने फिफ्थ पॉजिटिव लिस्ट, ऑलरेडी चार लिस्ट आ रखी थी, जो पांचवी लिस्ट है 98 आइटम्स की, वो भी यहां पर रिलीज कर दी हैं। और इसके अंदर मैं बता दूं, इस लिस्ट के अंदर हाईली कॉम्प्लेक्स जो सिस्टम्स हैं, सेंसर्स हैं, वेपन्स, एमुनिशंस हैं, वो सब शामिल हैं। मतलब उसको अब हम बाहर से नहीं मंगाएंगे, वो भारत में ही प्रोक्योर किया जाएगा। और इसके पहले के लिस्ट की अगर हम बात करें, इसके पहले जो चार लिस्ट आ रखी हैं उसमें ऑलरेडी 411 मिलिट्री आइटम्स आपको देखने को मिलते हैं। तो देखो ये वाला जो लिस्ट है ये तो प्रिपेयर किया जाता है डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स के द्वारा। एक और लिस्ट है जो कि प्रिपेयर किया जाता है by DDP, department of defence production, और इन्होंने तो अभी तक चार लिस्ट निकाली हुई है। और टोटल चार लिस्ट में मैं आपको बता दूं चार हजार छह सौ छाछठ आइटम्स हैं, अलग-अलग जो छोटे-छोटे डिफेंस रिलेटेड आइटम्स हैं वो यहां पर इस लिस्ट के अंदर हैं। वो हम बाहर से नहीं मंगाएंगे, वो हम भारत के अंदर ही इसका प्रोडक्शन करेंगे। और जो चौथा लिस्ट था उसमें 928 आइटम्स थे, जो कि अगेन ये पुश करता है कि उसका जो प्रोडक्शन है वो भारत में ही हो। फिर इसके अलावा फाइनली जाने से पहले कुछ और भी इनिशिएटिव सरकार लेती रहती है, जैसे कि आप देख सकते हो 2023 में जो मीटिंग्स हुआ था उसमें प्रपोजल रखा गया था 3.5 लाख करोड़ का हमारा ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस के लिए, आर्म्ड फोर्सेस के लिए, तो उसका भी अप्रूवल यहां पर दे दिया गया है। 118 infrastructure projects already border road organisation इस समय चला रहा है, और ब्रो के पास अगर आप देखोगे तो वो ऑलरेडी 20 टनल्स पर काम कर रहा है, जो बड़े-बड़े टनल्स हैं उसको बना रहा है, 10 अंडर कंस्ट्रक्शन एंड 10 in the planning stage, ये सारे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो आई होप आपको समझ में आया होगा कि कैसे जो भारत है वो अलग-अलग प्रकार के स्टेप्स लिया है ताकि हम डिफेंस एक्सपोर्टर से डिफेंस एक्सपोर्टर की तरफ, डिफेंस इंपोर्टर से डिफेंस एक्सपोर्टर की तरफ बढ़ सकें। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो इनमें से कौन से राज्य में tri services amphibious exercise AMFEX 23 ये होस्ट किया गया था 2023 में? इसका राइट आंसर आप सबको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की प्रिपरेशन करें, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए। और आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।